हेलो दोस्तो स्वागत आप सभी का गैजट से बरी इस कूल वीडियो के अंदर इस वीडियो में आपको पांस ऐसे गैजट के बारे में बताऊंगा जिन से आपकी लाइफ और भी असान हो जाएगी एक ऐसी जैकेट जिसके अंदर लगा हुआ है हीटर यह जैकेट विंटर्स में आपके लिए बहुत ही ज्यादा काम आने वाली है और बताऊंगा आपको एक ऐसी वाच के बारे में जो कि स्पेशली राइडर्स के लिए बनाए गई है यानि कि आप राइडिंग के शोकिन है तो इस वाच को जरूब आए करना यह वाच है तो एक नॉर्मल वाच लेकिन दिखने में काफी इंटरेस्टिंग लगती है और नाइक में तो बहुत अच्छी है दिखती है साथ ही कुछ ऐसी चीजे आपको बताऊंगा जो कि आपकी डेली जूजिस में बहुत ही ज्यादा काम आने वाली है और दोस्तों इन सभी प्रोड़क्ट्स को आप अमेजोन पर परसेज कर सकते हो जिनका लिंक आपको डिस्क्र बहुत सारे मार्किट में बेंड देखने को मिल जाएंगे लेकिन इतना कूल दिखने वाला और बहुत सारे फीचरस के साथ आने वाले यह बैंड़ जाए ड़ोस्तों इसके रोब बहुत ज़्यादा मजबूत है चाहिए आप कितना भी जोड़ लगा लगा जाह इतनी असा इस्तिमाल कर सकते हैं जैसे की कॉल ड्रिंग्स को ओपन करने के लिए बॉटिंग करने के लिए या फे कहीं पिक्निक पर जाने के लिए यह हर तरीके से शूटेबल हो जाता है नमब फॉर यूनिट वन फैरो दोस्तों क्या आपने कभी रात के वक्सर एक पर साइकल चलाई है अंज्यरे में हमारे बास ना तो लाइट होती है और ना ही साैड मिरर ऐसे में रात के समय हमें पिछे से कौन धका जेते कोई नहीं जानता और चाहिए आप हेलमिट लगा हूया नहीं क्यूंकि पिछे बालों को पता ही नहीं चलता बिना लाइट और इंटीकेट है कि Сांब कोई साइकल वाला भी है और यही सबसे बड़ी वजा है कि रात को लोग साइकल चलाने से डरते हैं मगर दोस्तों इस गैजट को सुनने के बाद आपका यह डर भी खतम होने वाला है इस गैजट का नाम है यूनिट वन फैरो या फिर आप इसको एक हैलमेट भी बोल सकते हैं यह एक एलमिनेटिंग है जो कि स्पेशल साइकल के लिए ही बनाए गई है दोस्तों इस एलमेट में पीछे 40 LED लाइट लगाई गई है और साथ ही ऑटोमेटिक सेंसर भी दिये गई है जो कि आपके फोन से कनेक्ट हो जाते हैं और ऑटोमेटिक लाइट को ओन कर देते हैं त नमबर त्री गामा अब मैं आपके सामने एक ऐसा गैजट लेगा रहा हूं जिसको देखकर आप हैरान हो जाएंगे गामा एक जैकेट है जो की 14 फीचर्स के साथ आती है दोस्तों आप सोच रहे होगे कि एक जैकेट में बले ही क्या हो सकता है तो दोस्तों आपको बता दू कि यह एक ऐसा जैकेट है जो कि गर्मी में ठंडा और सरदी में गरम हो सकता है आपने बिल्कुल सही सुना है कि यह जैकेट आपको गरम भी कर सकती है और ठंडा भी इस जैकेट में ग्राफिट इंफ्यूजड है और इसमें वर्न कारबन थिक एटम है जो की सूपर हीट सकते हैं चाहे आप फिर एरोप्रेर में हो या फिर आप जंगल में टेंप्रेशर के बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है यह एक हाई नेक जैकेट है जो कि अनब्रेकबल है और इसकी गैमा टेक्नोलोजी कभी इसको फिर नहीं देती जैकेट के अंदर इतनी सारी वाच खास करके कार के शोकिंस के लिए बनाई गई है इसकी कर्विंग डिजाइन शाहिद ही आपको किसी और वाच में देखने को मिले दोस्तों इस वाच को बड़े ही अच्छे डिजाइन के साथ त्यार किया गया है यह फॉर्म आम शिल मेकैनिकल वाच है जिसकी प्रेकिंग के जैसी दिखती है इस वाच को आप एक बार देख लो तो फिर देखते ही रह जाओगे यह तो इसका काम भी समय दिखाना ही है लेकिन इसकी बिल्ड क्वालिटी कहीं ना कहीं इसको बहतर बनाती है और इस वाच को पैन कर कहीं भी जा सकते हैं क्योंकि यह सकता है अब आप सोच रहे होगे कि एक रोबोट भला ऐसे कैसे कर सकता है तो दोस्तों यह एक ऐसा रोबोट है जो कि दिखने में हुववववव एक कार की तरह है बस इसमें आपको हजारों फीचर्स मिल जाएंगे आप इसको सिफ रिमोट से नहीं बलकि आप अपने मोब साइल में खेलते हैं लेकिन रोबो मास्टर की मज़द से आप केम्स को प्रैक्टिकल यह अपने घर बालों के साथ और दोस्तों के साथ खेल सकते हैं इस रोबोट में इंस्पारड़ रेस और गोलिया भी है जो अपोनेट पर इस पर अटैक करके रियल में उसको खरा सकते ह होने से आप अपने बोरिंग गेम को काफी इंटरस्टिंग बना सकते हैं आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही था आपका फिवरेट गैजर सिंद में से कौन सा है कमेंट करकी मुझे ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक करे शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और अजरी तक देखने के लिए आपका शुक्रिया मिलते हैं अपने अगली वीडियो में तब तक के लिए टाटा गुडबाई